Hello everyone, welcome to my channel. So दोस्तों, आज की ये वीडियो बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट होने वाली है हमारे बीए प्रोग्राम 6th semester वाले स्टूडेंट्स के लिए। सो, दोस्तों, आप में से जितने भी स्टूडेंट हैं जो कि 6th semester के अंदर हैं, आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ आपके 6th semester के एक इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट जो कि है पॉलिटिकल साइंस, इसका प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन पेपर। इस बार आप लोग 6th semester के अंदर जो सब्जेक्ट पढ़ने वाले हो वो आप पढ़ने वाले हो Understanding Globalisation. इस सब्जेक्ट के अंदर आप लोगों को किस टाइप के क्वेश्चंस देखने के लिए मिलेंगे, आज के इस क्वेश्चन पेपर में हम यही डिस्कस करेंगे। एंड गाइज, जितने भी क्वेश्चन आंसर की वीडियो मैं आप लोगों को कराने वाली हूँ ना, आप ये मानकर चलिए कि 90% जो आपका पेपर है वो उन्हीं वीडियोस के अंदर से कवर हो जाएगा। आपको कुछ भी ज़्यादा अपना एफर्ट्स डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। एंड ये जो क्वेश्चन पेपर मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ, आपको आपके क्वेश्चन पेपर के अंदर जब आप एग्ज़ाम देने जाओगे तो 90% क्वेश्चन इसी टाइप के देखने के लिए मिलेंगे। तो चलिए वन बाय वन करके हम सभी क्वेश्चंस को डिस्कस करना शुरू करते हैं। सो गाइस, हमारा सबसे पहला क्वेश्चन है जिसमें हमसे पूछा जा रहा है कि वैश्वीकरण से आप क्या समझते हैं, वैश्वीकरण के आर्थिक और तकनीकी आयामों की विवेचना कीजिए। इस क्वेश्चन के अंदर आप लोगों को वैश्वीकरण के बारे में एक्सप्लेन करना है और बताना है कि उसके इकोनॉमिक एंड टेक्नोलॉजिकल डायमेंशंस क्या हैं। सो डिटेल के अंदर हम आंसर के बारे में डिस्कस करेंगे आंसर वाली वीडियो के अंदर। Don't worry, अच्छे से मैं आप लोगों को ये आंसर कराने वाली हूँ इस क्वेश्चन का। गाइज, हमारा क्वेश्चन नंबर सेकंड है, शांति बहाल तथा मानव अधिकारों की सुरक्षा संयुक्त राष्ट्रीय संघ के दो महत्वपूर्ण कार्य हैं, व्याख्या कीजिए। तो संयुक्त राष्ट्रीय संघ एक ऐसा टॉपिक है दोस्तों जिससे आपको एक क्वेश्चन आपके एग्जाम में ज़रूर देखने के लिए मिलेगा। तो प्रीवियस ईयर के अंदर जिस जिस टाइप के क्वेश्चन संयुक्त राष्ट्रीय संघ से बने हैं, मैं वो सभी क्वेश्चन आंसर आपको कवर करा दूंगी, जिससे कि चाहे क्वेश्चन किसी भी तरीके से घुमाकर आपके एग्जाम में पूछा जाए, आप उसका एज इट इज़ आंसर कर सको। सो, इस क्वेश्चन के आंसर के बारे में भी हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। संयुक्त राष्ट्रीय संघ की स्थापना कब हुई, इसके क्या कार्य हैं, हर चीज़ के बारे में मैं आपको डिटेल में एक्सप्लेन करूंगी। इसके बाद हमारा क्वेश्चन नंबर थर्ड है, जी सेवेंटी सेवन क्या है, विकासशील देशों के हित के संरक्षण हेतु जी सेवेंटी सेवन की भूमिका की विवेचना कीजिए। सो अगेन ये एक इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, क्योंकि जो भी इस टाइप के ग्रुप्स हैं ना हमारे इंडिया के अंदर या इंटरनेशनल लेवल पे जो भी ग्रुप्स हैं जो कि इकोनॉमी से रिलेटेड बेसिकली हैं, तो उनसे रिलेटेड एक क्वेश्चन आपके एग्जाम के अंदर ज़रूर पूछा जा सकता है। इंटरनेशनल लेवल पे यहाँ पे जो भी ग्रुप्स हैं उनके बारे में हम पढ़ेंगे। इसके बाद हमारा क्वेश्चन नंबर फोर है, जैव विविधता का क्या महत्व है, जैव विविधता की क्षति के लिए उत्तरदायी प्रमुख कारक क्या है।
सो बायोडाइवर्सिटी भी एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है आपके एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से, क्योंकि जब भी हम वैश्वीकरण की बात करते हैं तो वैश्वीकरण के साथ जो हम बात करते हैं डेवलपमेंट की, और जब हम बात करते हैं डेवलपमेंट की तो कहीं ना कहीं पर्यावरण के बारे में डिस्कस करना, बायोडाइवर्सिटी के बारे में डिस्कस करना इम्पॉर्टेंट हो जाता है, क्योंकि कहीं ना कहीं डेवलपमेंट की वजह से जो हमारा पर्यावरण है, बायोडाइवर्सिटी है, वो इम्पैक्ट करती है। तो उसी से रिलेटेड ये फोर्थ आपका क्वेश्चन रहेगा, इसके बारे में भी हम डिटेल में डिस्कस करेंगे आंसर वाले वीडियो के अंदर। इसके बाद हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फाइव, जिसमें हमसे पूछा जा रहा है क्या वैश्वीकरण ने राष्ट्रों के अंदर और उनके बीच असमानताओं को बढ़ाया है, परीक्षण कीजिए। सो वैश्वीकरण की पॉजिटिव साइड भी आपसे आपके एग्जाम में पूछी जा सकती है और नेगेटिव साइड भी। तो इनइक्वालिटी वैश्वीकरण का एक नेगेटिव एस्पेक्ट है, तो इससे रिलेटेड जो पॉइंट्स है वो भी हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। इसके बाद है हमारा question number six. Question number six के अंदर हमसे पूछा जा रहा है कि विकास बेनाम पर्यावरण विवाद के संदर्भ में रियो सम्मेलन के योगदान की विवेचना कीजिए। So guys, environment versus development की जो डिबेट रहती है उसके बारे में आपको क्वेश्चन नंबर सिक्स के अंदर एक्सप्लेन करना है और स्पेशली रियो समिट के बारे में। तो गाइस, ये जितने भी समिट्स हुए हैं एनवायरनमेंट से रिलेटेड, इन इनमें से कोई ना कोई क्वेश्चन आपके एग्जाम में आपको देखने के लिए मिलेगा। तो एक बार मैं प्रीवियस ईयर के अंदर जितने भी ये आपके समिट से रिलेटेड क्वेश्चन फ्रेम हुए हैं वो मैं आपको करा दूंगी, जिससे कि अगेन क्वेश्चन किसी भी टाइप से आपसे पूछा जाए आपको प्रॉब्लम ना हो और आप इजीली उसका आंसर कर दो। इसके बाद हमारा क्वेश्चन नंबर सेवन है, अंतर्राष्ट्रीय आतंकवाद को परिभाषित कीजिए। अंतर्राष्ट्रीय आतंकवाद की भूमि, आतंकवाद की प्रकृति और इसकी मुख्य विशेषताओं की व्याख्या कीजिए। सो, अंतर्राष्ट्रीय आतंकवाद क्या होता है आपको एक्सप्लेन करना है क्वेश्चन नंबर सेवन के अंदर, और इसकी प्रकृति क्या है और इसकी विशेषताएं क्या होती है ये आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर एट के अंदर अगेन आपके पास चार ऑप्शन हैं, जिसमें से किसी दो ऑप्शन के ऊपर आपको शॉर्ट नोट्स लिखना है। पहला हमारा ऑप्शन है वैश्वीकरण विरोधी आंदोलन। इसके बाद हमारा नेक्स्ट ऑप्शन है मानव विकास सूचकांक। ऑप्शन नंबर थर्ड है हमारा भूमंडलीय तापन, और ऑप्शन नंबर फोर है हमारा वायु वायु प्रदूषण। सो गाइज, ये आठ क्वेश्चन आपके प्रीवियस ईयर Question Paper के अंदर यहाँ पे दे रखे हैं। मैंने आपके साथ आठ के आठ क्वेश्चन डिस्कस कर लिए। इन क्वेश्चन आंसर की वीडियो आपको जल्दी ही चैनल के ऊपर देखने के लिए मिलेगी। सो गाइज़, अगर आज की ये वीडियो आप लोगों को पसंद आई हो और आगे आने वाली जो भी इम्पोर्टेंट वीडियो है उन्हें आप मिस नहीं करना चाहते हैं तो प्लीज़ मेक श्योर कि आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।
चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, साथ के साथ बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, जिससे कि जब भी मैं आप लोगों के लिए कोई नई वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपको टाइम पे मिल जाए। और इस वीडियो को आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिएगा गाइस। आज की इस वीडियो के अंदर बस इतना ही, मिलती हूँ मैं आप सबसे अगली वीडियो के अंदर, तब तक के लिए थैंक यू सो मच।